नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, पहले की तरह हर महीने की तरह अब सितंबर महीने के अंदर kark rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है, kark rashi वालों के लिए क्या-क्या सुविधा और दुविधाएं आएंगी, कैसे हम उनसे निकल सकते हैं और महीने की किन-किन तारीखों में आपको सावधान रहना होगा, वो सारी जानकारियां देने का प्रयास कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि शनि आपके आठवें स्थान में है, शनि की ढैया है। स्वास्थ्य पहले से भी आपको जो है डगमगा रहा होगा, पैसों की काम की परेशानी पहले से भी चली आ रही होगी, वो अभी भी चलेगी। लेकिन आपको हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए, सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए या सात हनुमान चालीसा नित्य प्रति आपको करनी चाहिए, जिससे कि आप इस शनि के पीड़ा से या कष्ट से आप जो है उऋण हो सकें। बाकी बृहस्पति और राहु ये दोनों मिलकर के चांडाल योग बनाते हुए दसम स्थान के अंदर आपके विद्यमान हैं। गुरु चांडाल योग शुभ नहीं हुआ करता, तो आपके कामकाज में, नौकरी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई दिक्कत या परेशानी जो है ये देंगे। लेकिन यहाँ कुत्तों को दूध पिलाइए और विशेष करके काला कुत्ता मिले तो उसको आप पिलाइए, इससे आपका काम सुधर जाएगा, बन जाएगा या उसमें बाधा जो है वो समाप्त हो जाएगी। कुछ प्रॉपर्टी संबंधी भी काम के अंदर उलझने भी आएंगी और सुलझ भी जाएंगे, क्योंकि राहु उसमें उलझन पैदा करता है, बृहस्पति उसको सुलझाने का प्रयास कर रहा है। धन की वृद्धि होगी। बाकी अब 17 सितंबर तक सूर्य आपके द्वितीय स्थान के अंदर रहेंगे, 17 सितंबर के बाद तृतीय स्थान में चले जाएंगे, तो पूरा एक महीना ये सूर्य आपको अच्छा परिणाम देने वाले हैं। अब 1 और 2 तारीख, 1 2 3 4 5 6 और 7, ये कंटिन्यू 7 दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। इन तिथियों में आप बहुत कुछ प्राप्त करेंगे। भाग्य को बढ़ाने का जो है योग मिलेगा। कुछ ऐसा काम आपका हो जाएगा जो आगे जीवन के अंदर आपको सुख देने वाला होगा। राज्य की भी कृपा होगी, पिता की भी कृपा होगी, कोई पदोन्नति भी इस समय पर हो सकती है। लेकिन आपको विशेष करके 8 और 9 तारीख को आपको सावधान रहना होगा। 8 और 9 तारीख को कहीं भी दिया हुआ पैसा, लगाया हुआ पैसा डूब सकता है, रुक सकता है। पैसों के प्रति आपको परेशानी झेलनी पड़ सकती है, इसलिए आपको सावधान रहना है।
बाकी आगे 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 और 17 तारीख यहाँ तक के लिए 8 दिन आपके लिए, आपके परिवार के लिए, भाई बंधुओं के लिए, कुटुंब के लिए बहुत ही बढ़िया है। कोई घर के अंदर कोई नया रिश्ता आ सकता है, रिश्ता बन सकता है, जिससे कि खुशी का माहौल हो जाए। कोई ना कोई आनंद, आनंद, आनंद का उत्सव जो है आपकी परिवार के अंदर होगा। आपकी ख्याति बढ़ेगी, धन बढ़ेगा, यश बढ़ेगा, कोई नए मित्र भी आपके बन सकते हैं। उन्नीस, अठारह, उन्नीस तारीख ये थोड़ी सी चिंताजनक रह सकती है। कोई भी ऐसे समाचार कुछ प्राप्त हो सकते हैं, सूचनाएं कुछ ऐसी प्राप्त हो सकती हैं जो मन के अंदर जो है कुछ उद्विग्नता, कुछ चिंताएं ये बना दें, तो उसके प्रति दूध और चीनी का दान करें। 20, 21 और 22 तारीख ये आपके लिए बहुत ही सुंदर और सुखद रहने वाली है, क्योंकि इसके अंदर पढ़ाई वालों के लिए, इंटरव्यू वालों के लिए बहुत अच्छे योग है। अगर इस समय पर आपका कोई भी इंटरव्यू या कोई पेपर होता है तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। 23-24 तारीख ये आपको सावधानी की है। ऐसा कोई व्यवहार ना करें, ऐसी वाणी किसी से ना बोलें जिसके कारण से कोई विवाद हो जाए, झगड़ा हो जाए, फसाद हो जाए, उससे बचने का प्रयास करें। 25-26 तारीख ये आपके लिए, परिवार के लिए, पति पत्नी के बीच, प्रेमी और प्रेयसी के बीच अच्छे संबंधों को बनाएंगी, स्थापित करेंगी। 27-28 तारीख स्वास्थ्य के लिए थोड़ी सी विपरीत रहेंगी, तो उसके लिए चीनी और चावल, दूध, इसका जो है आप दान करके और इसका निराकरण कर सकते हैं। बाकी 29-30 तारीख आपके लिए बहुत अच्छी और सुंदर और सुखद परिणाम देने वाली है, अच्छी खुशियां देने वाली है। बाकी और जानकारियों के लिए इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की कुछ सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं, जो भी समस्या है उसका समाधान पा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.